नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Jammu Links News में और मैं हूं विशाल शर्मा। आतंकी संगठन TRF यानी कि the Resistance फ्रंट ने अब Kashmiri Pandit एम्प्लॉइज की, जो कि PM Package के तहत Kashmir में अपॉइंट हुए हैं, उनकी एक सूची जारी की है। और ये बहुत हैरान करने वाली बात है कि TRF के पास इन एम्प्लॉइज की सूची मौजूद है, यानी कि कॉन्फिडेंशियल चीजों में सेंधमारी की गई है, किसी अपने ने विश्वासघात किया है, लेकिन TRF ने एक बड़ी धमकी इन कश्मीरी माइग्रेंट एम्प्लॉइज को दी है और बाकायदा एक threat letter जो है वो इस बाबत जारी किया गया है, जिसमें यह कहा गया है कि TRF के पास सभी एम्प्लॉइज की डिटेल मौजूद है। हालांकि जो सूची TRF ने अभी हाल ही में जारी की है वो इसे एक छोटी सूची बता रहा है, लेकिन TRF का यह कहना है कि उसके पास तमाम डिटेल्स मौजूद हैं कि कितने एम्प्लॉइज यहां पर दिल्ली की रजीम ने Kashmir के माहौल को बदलने के लिए लगाए हैं और इन सभी को TRF ने जो है वो धमकी दी है। हालांकि इस पूरे मामले में बीजेपी ने प्रोब की डिमांड की है, यानी कि जांच की मांग की है कि आखिर कैसे एक आतंकी संगठन TRF, जो कि Lashkar-e-Toiba का प्रॉक्सी नेम है, यानी कि ऑफशूट है, उसके पास ये डॉक्यूमेंट पहुंचे हैं, क्योंकि जो लिस्ट TRF ने अपने अ, threat letter में अपलोड की है उसे देखकर तो यही लगता है कि शायद सरकारी रिकॉर्ड ही TRF के पास पहुंचा, यानी कि Kashmir में, Kashmir में सरकारी सिस्टम के अंदर अभी भी आतंकी मौजूद हैं, आतंकियों के रहनुमा मौजूद हैं, उनके हमदर्द मौजूद हैं, जो कि उन्हें इस प्रकार की कॉन्फिडेंशियल चीजें जो है वो प्रोवाइड करते हैं। इससे पहले जर्नलिस्ट की, जो Kashmir में पत्रकार हैं, उनकी एक सूची जो थी वो TRF ने जारी की थी और उसके बाद अब Kashmiri Pandit एम्प्लॉइज की लिस्ट जो है वो TRF जारी करता है, यानी कि TRF जो है वो Kashmir में हर किसी को पर्सनली आप कहें कि अटैक और टारगेट करने की कोशिश में है, डराने की कोशिश में है। हालांकि इसमें अब जांच की मांग जरूर की जा रही है कि ये बात बिल्कुल इसकी जांच होनी चाहिए कि कैसे Kashmiri Pandit एम्प्लॉयज जो कि Kashmir Valley में पोस्टेड हैं उनकी ये लिस्ट TRF तक पहुंची और कैसे ये पूरा सिस्टम TRF ऑपरेट करता है। क्या, क्या TRF के, आ, जो सोर्सेस हैं वो वाकई में इतने स्ट्रांग हैं कि वो किसी की भी जानकारी जो है वो बड़ी ही आसानी के साथ हासिल कर लेता है और फिर सोशल मीडिया पर धमकियों का दौर जो है वो शुरू होता है। Kashmiri Pandit एम्प्लॉइज की बात करें तो फिलहाल जम्मू में उनका जो प्रदर्शन है वो लगातार जारी है। वो यही कह रहे हैं कि वो Kashmir नहीं जाएंगे क्योंकि Kashmir का माहौल उनके लिए सुरक्षित नहीं है। ऐसे में सरकार उन्हें कन्विंस करने में लगी है, उन्हें इस बात को मनाने में लगी है कि Kashmir के हालात अब ठीक हैं, आप Kashmir जाइए, वहां पर अपना काम करिए। लेकिन इस बीच जो ये सूची अब TRF ने जारी की है, ये कहीं ना कहीं आप कहें कि ट्रस्ट डेफिसिट जो है वो जरूर लाएगी। जो एक विश्वास बनाने के प्रयास थे सरकार के, उन्हें धक्का यहां पर जरूर लगेगा, इसमें कोई संदेह नहीं है, क्योंकि एक आतंकी संगठन जो है वो अगर धमकी भरी सूची जारी करता है, बाकायदा एम्प्लॉइज के नाम जारी करता है, तो ये मामला छोटा नहीं हो सकता है। और इसमें TRF ने लिखा है, बाकायदा यहां पर लिखा गया है कि how non locals and migrated KPs are spreading their viscous viscous tentacles, nineteen locations, six thousand flats, as much jobs collaborators. तो ये 19 लोकेशंस और 6000 फ्लैट्स, यानी कि वो यहां पर यह भी बताने की कोशिश कर रहा है कि उसके पास इनकी लोकेशंस और फ्लैट्स भी मौजूद हैं। From one side this occupier fascist regime is seizing and attaching properties of locals and other side providing flats, lands and jobs to non locals. तो जो हुर्रियत की अभी हाल ही में प्रॉपर्टी सीज हुई हैं, जो कि रेट्स में एसआईए ने प्रॉपर्टी सीज की हैं, ये उनको लेकर बौखलाहट जो है वो TRF की है कि एक तरफ जो है वो हुर्रियत वालों की प्रॉपर्टी सीज हो रही है और दूसरी तरफ जो है वो इन 6000 फ्लैट्स और 19 लोकेशन और एम्प्लॉइज को जो है वो अकोमोडेट यहां पर किया जा रहा है। This is but a small list of so called migrant Kashmiri Pandits who have been provided the employment under the PM scheme. तो यहां पर देखिए पूरी डिटेल जो है वो TRF यहां पर लिख रहा है। Among these are those who are assigned to play their vital role in spreading the Delhi's narrative and Hindutva agenda. तो कुल मिलाकर सूची जारी हुई है Kashmiri Pandit एम्प्लॉइज की, किसी ने विश्वासघात किया, सरकारी रिकॉर्ड आतंकियों तक पहुंचा, ये बहुत बड़ी बात है। इन्वेस्टिगेशन जो है वो डीप इन्वेस्टिगेशन की जरूरत है। जैसे जर्नलिस्ट को जब धमकी दी गई थी तो उसके बाद काफी डिटेल प्रोब हुई, काफी रेड्स पड़ी, लेकिन बड़ा आश्चर्यजनक है कि उन सब के बीच एक और सूची जारी होती है और इस बार सूची जो है वो सरकारी रिकॉर्ड की हो जाती है, यानी कि PM Package के अंदर लगे हुए एम्प्लॉयज की हो जाती है। तो मामला गंभीर है और बीजेपी ने फिलहाल प्रोब की डिमांड की है। अब देखना यह होगा इस पूरे मामले में कौन आरोपी है, कौन दोषी है और उस तक कब कानून के हाथ पहुंचते हैं और कैसे Kashmir के सूरत हाल को सामान्य रखा जाता है और कैसे एम्प्लॉयज को दोबारा Kashmir जाने के लिए मोटिवेट किया जाता है, ये बहुत दिलचस्प चीजें होंगी। लेकिन TRF की तरफ से इस प्रकार के लेटर रिलीज होना और बाकायदा नाम जो है वो इसमें दिए गए हैं, तो ये परिस्थितियां जो हैं ये जरूर सीरियस नेचर की हैं और इन पर वर्कआउट करने की जरूरत है। और TRF का जो भी कोई सोर्स सरकारी सिस्टम में है उसे भी पहचानने की जरूरत है, अन्यथा ऐसी ब्लैक शीप्स हमारे सिस्टम में लगातार सेंधमारी करती रहेंगी और कहीं ना कहीं हमारे मुलाजिम, हमारे एम्प्लॉयज जो कि सरकार और सिक्योरिटी फोर्सेस पर पूरा भरोसा करते हैं, उनके भरोसे को ठेस पहुंचती रहेगी। और अपनी जान पर जब संकट बना हो तो जाहिर सी बात है कोई भी ऐसे माहौल में जाने के लिए तैयार नहीं होता है। तो फिलहाल ये सूची जारी की गई है, अब देखना यह है कि आगे किस प्रकार से जो है वो इस पर कार्रवाई होती है। नमस्कार।